जय हिंद दोस्तों, स्वागत है मैं आपका मेरी नई वीडियो में। दोस्तों ये आपके AIRPORT AUTHORITY OF INDIA की तरफ से निकाली गई नई vacancy के बारे में वीडियो है दोस्तों। तो इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें दोस्तों। दोस्तों AIRPORT AUTHORITY OF INDIA की तरफ से नई vacancy निकाली गई है, जैसा कि आपको बोर्ड पर दिख रहा होगा, airport नई भर्ती 2024 CSA new recruitment 2024 post आपकी बारह सौ चौरासी पोस्टों पर vacancy निकाली गई है। एज की बात करें 18 से 27 साल आपकी एज मांगी गई है। योग्यता की हम बात करें तो योग्यता आपकी 12th पास मांगी गई है। अब क्या apply date, syllabus, age criteria, selection process, qualification, पूरी प्रोसेस की हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों। Salary की हम बात करें, salary अच्छी खासी salary आपको देखने को मिलेगी। इसमें 35,000 से ज़्यादा आपको salary मिलेगी और ऑनलाइन फॉर्म इसके भरे जा रहे हैं दोस्तों। तो फॉर्म कहाँ से भरना है, कैसे भरना है, क्या vacancy है, पूरा फुल प्रोसेस मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए दोस्तों। जैसा कि मैं आ गया हूँ इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, N I A aviation services private limited, ये एन आई ए की तरफ से vacancy निकाली गई है दोस्तों। कोई ये सोच रहा हो बोले ये प्राइवेट है, हाँ प्राइवेट नहीं है, लिमिटेड है। इसमें आपको जॉब लग जाएगा, ऐसा नहीं कि आपको कल ही कोई जॉब से निकाल देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। ठीक है, हम उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। जैसे ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जैसे नीचे जाओगे, देखो ये है CSA का मतलब होता है customer service associate, CSA। अगर इसमें आप अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैं एक बार इसको NOTIFICATION में लेके चलते हैं। इसको नीचे चलेंगे तो आपके पास इस तरीके का वो खुल जाएगा दोस्तों, जिसमें आपका ये दिया है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा इसका ये NOTIFICATION दिया है। आपको हिंदी में पढ़ना चाहते हो तो हिंदी में पढ़ सकते हैं, अगर आपको पढ़ना है ये इंग्लिश में तो इंग्लिश में भी इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं दोस्तों। ठीक है, CSA यहाँ से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। आगे इसका NOTIFICATION पढ़ के मैं बताता हूँ। मैंने इसको हिंदी में डाउनलोड किया है तो मैं आपको हिंदी में बताऊँगा दोस्तों। ठीक है, जैसे ही आप इसमें आगे जाओगे तो आपको इसका NOTIFICATION मिल जाएगा। ये है NOTIFICATION N I A aviation services private limited. ठीक है, ये आपकी न्यू दिल्ली की तरफ से vacancy निकाली गई है दोस्तों। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जो मैंने अभी खोली थी दोस्तों। ठीक है, वो ऑफिशियल वेबसाइट। इसकी हम बात करें क्या है आपका CSA customer service associate. ठीक है, जिसके अंदर आपकी शैक्षणिक योग्यता 10+2 मांगी गई है। उम्मीदवारों की संख्या यानी आपकी पोस्ट बारह सौ चौरासी पोस्ट है। हिंदी में है, समझने की कोशिश कीजिए दोस्तों। ठीक है, आवेदन का कोई अन्य माध्यम या तरीका स्वीकार नहीं किया जाएगा। पंजीकरण से पहले उम्मीदवारों को ये सुनिश्चित करने का अनुरोध किया जाता है कि उनके नाम, वैध ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को जांच कर लें। ठीक है, योग्य उम्मीदवार केवल ऑनलाइन माध्यम से ही आवेदन कर सकते हैं और दूसरा आवेदन नहीं कर सकते। महत्वपूर्ण तिथि की हम बात करें, ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ की तिथि आपकी 12 दिसंबर 2023 है। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि आपकी 31 मार्च 2024 है दोस्तों। शुल्क जमा कराने की अंतिम तिथि आपकी 10 अप्रैल है दोस्तों। परीक्षा तिथि आपकी जल्द जारी हो सकती है, ऐसा इस NOTIFICATION में बता रहा है दोस्तों। इस NOTIFICATION की लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसको डाउनलोड करके पूरा पढ़ सकते हैं दोस्तों। अब आता है आवेदन कैसे करें। ठीक है, उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि ऑनलाइन आवेदन ही करें। विस्तृत जानकारी पहले ध्यान से पढ़ें, उसके बाद आप ऑनलाइन आवेदन करें और आपके सक्रिय मेल, मेल आईडी और मोबाइल नंबर ही इसमें भरें दोस्तों, ऐसा ये बता रहा है। इसकी ऑनलाइन आवेदन की इन्होंने साइट भी दे रखी है, W W N I A A aviation services dot com पर जाके भर सकते हैं। ठीक है, पात्रता मापदंड की हम बात करें तो राष्ट्रीयता आपका भारत का निवासी होना चाहिए उम्मीदवार, चरित्र आपका अच्छा होना चाहिए, पिछले साल में आपका कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए दोस्तों, कोई भी सक्रिय। और आपकी थर्ड की बात करें, शारीरिक योग्यता, व्यक्ति तब तक मान्य नहीं किया जाएगा तब तक वो अच्छे मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य ना हो, उसका सही ना हो। ठीक है, शारीरिक दोष से मुक्त हो, यानी जो कैंडिडेट उसी को स्वीकार किया जाएगा, वही इसके लिए एलिजिबल माना जाएगा जो फिजिकली फिट होगा। आयु सीमा की बात करें तो आवेदकों को 1 जुलाई 2024 को 18 आयु प्राप्त करनी चाहिए और अधिकतम आयु 17 वर्ष। ठीक है, और अपर एज में आपको छूट दी जाती है, एस सी एस टी 5 साल, ओ बी सी आपको 3 साल की छूट दी जाती है। शैक्षणिक योग्यता, आप किसी भी विश्वविद्यालय या उससे बोर्ड से 10+2 या उसके समकक्ष उत्तीर्ण होना अनिवार्य है दोस्तों। ठीक है, आगे हम बात करें इसकी आवेदन शुल्क की। आवेदन शुल्क आपको ऑनलाइन देना है, जिसका आपका 410 रुपये रखा गया है ऑनलाइन आवेदन शुल्क। ठीक है, आवेदन शुल्क सामान्य E, E W S, O B C, S T उम्मीदवारों सभी से 410 रुपये शुल्क है। एक बार भुगतान किया गया अगर किसी भी खाते में वापस नहीं किया जाएगा, यानी नॉन रिफंडेबल है। आपने फॉर्म भर दिया, उसके बाद आपके फॉर्म में, फॉर्म में कुछ मिस्टेक है और फॉर्म आपका रिजेक्ट होता है तो आपका ये अमाउंट आपको रिफंड नहीं किया जाएगा। उन्होंने स्पष्ट अपने NOTIFICATION में ऐसा लिख दिया है दोस्तों। परीक्षा पाठ्यक्रम की हम बात करें, आपके नब्बे मिनट का क्वेश्चन पेपर होगा, जिसमें सौ प्रश्नों की संख्या होगी और सौ अंक का होगा। सौ सौ प्रश्न आपके पच्चीस पच्चीस करके चार भागों में डिवाइड किए जाएंगे दोस्तों, जिसमें आपका फर्स्ट भाग में पच्चीस नंबर के सामान्य बुद्धि और तर्क, जिसको हम रीजनिंग बोलते हैं, वो आएगी। और दूसरे भाग में आपके पच्चीस नंबर की संख्यात्मक कौशल, जिसको हम अंक गणित या गणित बोलते हैं, वो आएगा दोस्तों। पच्चीस नंबर का तीसरे सेक्शन या सी सेक्शन में आपका सामान्य अंग्रेजी के क्वेश्चन आएंगे दोस्तों। और आपके डी सेक्शन में आपके सामान्य जागरूकता यानी जनरल अवेयरनेस यानी जीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों। सभी क्वेश्चन पच्चीस पच्चीस नंबर के होंगे दोस्तों। एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, सभी सेक्शन पच्चीस नंबर का मान्य होगा दोस्तों। इस तरीके से आपके चारों सेक्शन सौ नंबर के होंगे दोस्तों। आगे हम बात कर लेते हैं इसकी परीक्षा केंद्रों की दोस्तों। परीक्षा केंद्रों की हम बात करें तो परीक्षा केंद्र उम्मीदवार को ऑनलाइन पत्र भरते समय उस शहर का नाम उल्लेख करना होगा जहां वो परीक्षा देना चाहता है या चाहती है। ठीक है, एक बार एक उम्मीदवार को वरीयता क्रम में कई शहरों का विकल्प देना है। ठीक है, आपके जो आपके नज़दीकी हों उनको आप दे सकते हैं। ठीक है, और ये आपको उन्होंने सूची भी दे रखी है कि इन ऑप्शन इनमें एग्ज़ाम सिटियों को आप चूज कर सकते हैं दोस्तों। जैसे आंध्रा है, आंध्रा में ये कुछ दे रखे हैं, यहाँ पर आप कर सकते हैं। इसी तरीक़ा से सभी शहरों के पढ़ सकते हैं दोस्तों। जैसे मैं राजस्थान की बात करूँ तो जयपुर, आपके अजमेर और अलवर तीन शहरों को वरीयता दी गई है दोस्तों। ठीक है, ये आपके दे रखे हैं। दिल्ली एनसीआर की बात करें तो नई दिल्ली और दिल्ली दोनों दे रखे हैं। उत्तर प्रदेश की मैं थोड़ी सी बात कर लेता हूँ। आगरा, प्रयागराज जिसको इलाहाबाद बोलते हैं, और गाजियाबाद, तीन शहर आपके उत्तर प्रदेश में हैं दोस्तों। ठीक है, ये आपके कहीं है। मध्य प्रदेश की बात करें भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, ये तीन, मतलब प्रत्येक राज्य से लगभग तीन तीन सिटी आपकी ली गई हैं दोस्तों। वहाँ पर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। एग्ज़ाम भरते टाइम एग्ज़ाम सिटी वाले कॉलम में आप प्राथमिकता के तौर पर भर सकते हैं। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जितने वो मांगता है उतने आप भर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, आगे हम बात कर लेते हैं कि आपके सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा। प्रशिक्षण के लिए चयन का तरीका, जिसको हम इंग्लिश में सिलेक्शन प्रोसेस बोलते हैं दोस्तों, वो क्या होगा। पहला आपका लिखित परीक्षा, जो मैंने बता दिया कितने और सौ नंबर का होगा आपका, और आपका सौ क्वेश्चन आएंगे। और दूसरा होगा आपका साक्षात्कार, जिसको हम इंटरव्यू बोलते हैं, क्योंकि आपका बेसिकली काम ही क्या है, कस्टमर का काम है। तो आप कस्टमर से कैसे ट्रीट करते हैं ये आपका इंटरव्यू के माध्यम से चेक किया जाएगा दोस्तों। आगे बात करते हैं हम इसकी न्यूनतम योग्यता मानक की। न्यूनतम योग्यता मानक आपका लिखित परीक्षा में आपका मिनिमम, न्यूनतम का मतलब होता है मिनिमम आपको 40% अंक प्राप्त करने होंगे आपके लिखित परीक्षा में। नंबर दो की बात करें, उम्मीदवार को परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद साक्षात्कार में भी उत्तीर्ण होना पड़ेगा। साक्षात्कार का आपका ओनली क्वालिफाइंग नेचर होगा दोस्तों, उसका कोई भी मार्क्स आपका फाइनल मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा। आपका मेरिट आपकी लिखित परीक्षा के आधार पर ही तैयार की जाएगी दोस्तों। आगे हम बात करते हैं प्रशिक्षण के चयन की प्रक्रिया किस तरीका से। विज्ञापन में दर्शाई गई परीक्षा की तिथि विशुद्ध के रूप में अस्थायी है, यानी परीक्षा की तिथि जो एन आई ए है उसके एज उसके अथॉरिटी में है, वो चाहे इसको बढ़ा सकती है, यानी चाहे इसको प्रीपोन कर सकती है, चाहे पोस्टपोन कर सकती है, उसके पास इस बात की पावर है। लेकिन वो आपको ईमेल के माध्यम से या उसकी ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से या M S S M S के माध्यम से आपको सूचित कर दिया जाएगा। आगे हम बात करें इसकी N I A aviation service service services private limited प्रक्रिया चयन प्रक्रिया योजना में बदलाव लाने का अधिकार सुरक्षित रखता है, यानी वो आपके चयन की प्रक्रिया जो लिखित माध्यम और आपका साक्षात्कार है उसमें बदलाव कर सकता है। इसका आपके N I A aviation private limited के पास पूरा अधिकार है। थर्ड की हम बात करें उत्तर पुस्तिका स्कोर के पुनः मूल्यांकन या पुनः जांच जांच के लिए कोई प्रावधान नहीं होगा। इस संबंध में कोई पत्राचार नहीं किया जाएगा। यानी आप पेपर दे देते हो, आपका रिजल्ट आता है, रिजल्ट आपका अच्छा नहीं रहता है, आप कहें कि मुझे तो ये फॉर्म इसके दोबारा रीचेकिंग करानी है एग्ज़ाम की, तो ऐसा संभव नहीं होगा दोस्तों। यही ये बताने की कोशिश कर रहा है इसमें, ठीक है। तो उन्होंने अपनी ऑफिशियल NOTIFICATION में स्पष्ट लिख दिया है कि ऐसा कोई भी आपका पत्राचार नहीं होगा, ऐसा कोई भी आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। जो एक बार N I A services private limited ने जो सूची निकाल दी वो सर्वमान्य होगी दोस्तों। आगे उम्मीदवार को लिखित परीक्षा में न्यूनतम योग्यता मानक को सुरक्षित करना है, यानी आपको मिनिमम 40% अंक प्राप्त करने हैं तभी आप पास माने जाएंगे। अगर आपका 40% से कम अंक आते हैं तो आप फेल की श्रेणी में रखे जाएंगे, आपको असफल माना जाएगा दोस्तों। आगे बात करें हम केवल उन उम्मीदवारों को चयन के लिए विचार किया जाएगा जो इस लिखित परीक्षा के साथ साथ साक्षात्कार में न्यूनतम योग्यता मानक को सुरक्षित करते हैं। यानी आप लिखित परीक्षा पास कर लेते हैं, उसके बाद आप इंटरव्यू में यानी साक्षात्कार को भी क्वालिफाई कर लेते हैं। उसका नंबर तो नहीं है लेकिन उसको आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको फाइनल सूची के लिए सुरक्षित माना जाएगा। चयन लिखित परीक्षा साक्षात्कार के आधार पर किया जाएगा। एक सूची के साथ साथ पैनल यानी प्रतीक्षा सूची तैयार की जाएगी, यानी एक फाइनल लिस्ट आएगी, उसके बाद आपको एक वेटिंग लिस्ट भी देखने को मिलेगी। दोस्तों, प्रतीक्षा सूची में आपके जिन बंदों का फाइनल सूची में नाम है उनके अलावा जो बचेंगे उनको प्रतीक्षा सूची में रखा जाएगा। लेकिन जब फाइनल सूची वाले बंदे वहाँ रिपोर्ट नहीं करेंगे, संख्या कम होगी, तो आपके वेटिंग लिस्ट यानी प्रतीक्षा सूची में जो बंदे हैं उनको फाइनल में बुला लिया जाएगा। दोस्तों, ऐसा ये आपका NOTIFICATION बता रहा है। आगे हम बात करें इसकी लिखित परीक्षा और साक्षात्कार उत्तीर्ण करने वाले उम्मीदवार प्रशिक्षण के पात्र हैं, यानी ट्रेनिंग के पात्र हैं, उनको ट्रेनिंग दी जाएगी और प्रशिक्षण शुल्क उम्मीदवारों द्वारा देय है। यानी जब आप ट्रेनिंग लेंगे तो आपको उस ट्रेनिंग का कुछ खर्चा आप स्वयं को उठाना पड़ेगा। दोस्तों, प्रशिक्षण पास करना भी अनिवार्य है, यानी आपको ट्रेनिंग भी लेना कंपलसरी है। जब आप ट्रेनिंग ले लोगे तब ही आप इसके लिए एलिजिबल माने जाएंगे। अब इसके हम वेतन की बात कर लेते हैं दोस्तों। वेतन, उम्मीदवार का वेतन तेरह हज़ार से पच्चीस हज़ार लगभग के बीच होगा दोस्तों, ठीक है। और ये आपका साक्षात्कार के आधार पर तय किया जाएगा। आपका इंटरव्यू जब लिया जाएगा उसके आधार पर आपका वेतन तय किया जाएगा, यानी आपका तेरह हज़ार आपका मिनिमम होगा, यानी आपका न्यूनतम होगा, और पच्चीस हज़ार आपका मैक्सिमम वेतन होगा। दोस्तों, ये वेतन आपका जो आपका इंटरव्यू होगा उसके आधार पर तय किया जाएगा दोस्तों। और इसमें आपका एक्स्ट्रा अलाउंसेस का कोई इन्होंने ऐसा विवरण बताया नहीं है दोस्तों, लेकिन जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो एक्स्ट्रा अलाउंसेस मिलने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं दोस्तों। तो ये थी वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।